Hello and welcome, great online academy में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है एमडी समी। इस सीरीज का इंतजार बहुत से बच्चे कर रहे थे, तो हम आपके लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस इस तरह के लेके आए हैं ताकि आपका प्रिपरेशन बहुत ही अच्छा हो सके। क्योंकि हमारा ये प्रीवियस एक्सपीरियंस रहा है कि जब 2015 में एनटीपीसी का रिक्रूटमेंट आया था, उस टाइम पे सीबीटी वन का एग्ज़ाम देने के बाद कुछ बच्चे हमारे पास ऑफलाइन आए थे। उस टाइम पे हमने सीबीटी टू के लिए एक प्रॉपर RIVISION कराया था, उन लोगों को प्रॉपर गाइडेंस दी थी, सीबीटी वन का एनालाइज किया था उस टाइम पे और बच्चों की वीकनेस को एनालाइज करके उनको एक प्रॉपर गाइडेंस दिया, तब जाके बच्चे सेलेक्ट हुए थे। और 2017 में जो 2015 का रिक्रूटमेंट आया था, सीबीटी टू का जो एग्ज़ाम हुआ था, जो बच्चे सेलेक्ट हुए थे, तो सीबीटी टू का भी हमने एनालिसिस किया और सारी चीज़ों का एनालिसिस करने के बाद, सारे सब्जेक्ट का एनालिसिस करने के बाद, जो आपका सीबीटी टू में जीएस का 50 नंबर का क्वेश्चंस आने वाला है, उसमें जो भी सब्जेक्ट हैं, economy, polity, bio, chemistry, physics, सारे सब्जेक्ट्स के आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। तो तैयार हो जाइए और लगातार बने रहिए और प्रिपरेशंस आपको लगातार करना है, डेली करना है, RIVISION कहीं भी आपका छूटना नहीं चाहिए। तो अब हम लोग बात करते हैं कि क्या स्ट्रेटजी को हम लोग देखेंगे। देखिए, जो स्ट्रेटजी हम लोग अपना रहे हैं वो सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी है, इसलिए क्योंकि हमने ntpc CBT 2 का जो एग्ज़ाम हुआ था 2017 में, उसकी एनालिसिस की और जो ntpc CBT 1 का आपने एग्ज़ाम दिया 2021 में, उसकी भी पूरी एनालिसिस करने के बाद, सारी एग्ज़ाम्स को एनालिसिस करने के बाद हमने एक प्रॉपर मैनर में आप लोगों के लिए क्वेश्चंस को फ्रेम किया है ताकि आप अच्छे से RIVISION कर सके और अपने आप को प्रिपेयर कर सके। ntpc CBT 2 का जो एग्ज़ाम आपका होने वाला है 2021 में नवंबर दिसंबर में, तो आप लोग को लगातार जो है प्रिपरेशन करते रहना है, हमेशा रिविजन्स करते रहना है। इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने एक प्रॉपर क्वेश्चंस को तैयार किया है। तो अगर हम लोग सीबीटी टू को देखें जो 2017 में हुआ था, तो करंट अफेयर से 12 से 15 नंबर के क्वेश्चंस को पूछा गया था। तो जिससे ज़्यादा नंबर के क्वेश्चंस पूछा गया है उसको, उसका हम लोग डेली अपडेट्स आपको देंगे ताकि आप अच्छे से RIVISION कर सके। स्टैटिक जीके से 8 से 10 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया, हिस्ट्री से 4 से 5 नंबर के क्वेश्चन आए थे, जियो से 4 से 6 मार्क्स के क्वेश्चन आए थे और पॉलिटी से 2 से 3 नंबर के क्वेश्चंस पूछे गए थे, इकोनॉमिक्स से 1 से 2 नंबर के क्वेश्चंस को पूछा गया था, बायो से 5 से 6 नंबर के क्वेश्चंस आए थे, केमिस्ट्री से 2 से 4 नंबर के क्वेश्चंस पूछे गए और फिजिक्स से 3 से 4 नंबर के क्वेश्चंस को पूछा गया था। अगर हम लोग कंप्यूटर अवेयरनेस की बात करें तो कंप्यूटर अवेयरनेस से 3 से 5 नंबर के क्वेश्चंस को पूछा गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से 3 से 4 नंबर के क्वेश्चंस को पूछा गया। तो आज का जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो BIOLOGY पे बेस्ड है, क्योंकि BIOLOGY में बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें बच्चों को कंफ्यूजन होता है, इसलिए हमने बायो को लिया है, जिससे सीबीटी टू का जो 2017 का एग्जाम हुआ था उसमें 5 से 6 नंबर के क्वेश्चंस को पूछा गया, तो उस 5 से 6 नंबर आपका कंफर्म हो जाएगा अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशंस किया।
सबसे पहला क्वेश्चन है, what is the normal resting heart rate range for adults in beats per minute? Beats per minute में वयस्कों के लिए सामान्य आराम दिल की दर सीमा क्या है? इसका आंसर है 60 टू 100, यानी कि जो नॉर्मल रेस्टिंग हार्ट है, जब रेस्ट जो हार्ट है वो जब रेस्ट आपकी बॉडी रेस्ट करती है उस समय जो हार्ट रेट है वो 60 टू 100 होता है। अगर आप दौड़ रहे हैं या कुछ हैवी वर्क कर रहे हैं उस समय आपका हार्ट बीट जो है वो फास्ट हो जाता है। अब इसका जो कॉन्सेप्ट है, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि हार्ट बीट क्या होता है। तो हार्ट बीट है बच्चों कि एक मिनट में जितनी बार आपका जो हार्ट है वो धड़कता है, यानी कि पंप करता है। हार्ट हमारा एक पंपिंग ऑर्गन है जो ब्लड को रिसीव भी करता है और पंप भी करता है। तो चार चैम्बर होते हैं हार्ट में। रिसीविंग का काम जो है वो अपर पार्ट करता है और जो पंपिंग का काम है वो लोअर पार्ट करता है। जैसे आप पिक्चर में देख रहे होंगे कि एक साइड लगता है झुका हुआ है, तो जो ये एक साइड झुका हुआ आपको दिख रहा है बच्चों, एक साइड झुका हुआ इसलिए होता है क्योंकि नीचे का जो पोर्शन होता है हार्ट का, उसका काम होता है पंप करना। तो जो जिसे हम लोग वेंट्रिकल्स कहते हैं, दो भाग होते हैं, left ventricle and right ventricle. तो वेंट्रिकल्स का काम होता है ब्लड को पंप करना। तो जब ये पंप करता है तो इसको एक्स्ट्रा एनर्जी की ज़रूरत होती है, इसीलिए ये जो मांस है यहाँ पे ज़्यादा होता है, स्ट्रांग होता है और ये एक साइड झुका हुआ दिखता है। और जो अपर पार्ट है वो सिर्फ ब्लड को रिसीव करता है, रिसीव करके वो वेंट्रिकल में भेज देता है। इसलिए हम लोग अपर पार्ट को आरटीएम कहते हैं और लोअर पार्ट को वेंट्रिकल कहते हैं। हिंदी में आलिंद कहेंगे अपर पार्ट को और नीचे वाले पार्ट को निलय कहेंगे। तो राइट आरटीएम जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरे बॉडी से रिसीव करता है, upper part body part and lower body part से सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है राइट आरटीएम में जाता है। उसके बाद वो जो वाल्व है वो खुल जाता है और वो राइट वेंट्रिकल में चला जाता है। राइट वेंट्रिकल में जाने के बाद वो पंप कर देता है लंग्स के तरफ, जो कि उसका ओपनिंग होता है। जैसा आप देख रहे होंगे वेना कावा, यहाँ से ब्लड रिसीव हो रहा है और इसका जो ओपनिंग है वो राइट वेंट्रिकल क्या करता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप करता है लंग्स के तरफ। लंग्स के तरफ पंप करने से लंग्स में एयर सैक्स होते हैं जिसको हम लोग एल्वोली कहते हैं। जब हम लोग हवा को अंदर खींचते हैं तो लंग्स जो है उनमें से ऑक्सीजन को फिल्टर करके स्टोर कर लेता है। लंग्स हमारा जो है एक टंकी की तरह काम करता है जो ऑक्सीजन को स्टोर किए रहता है। तो जब ब्लड वहाँ पे आता है एल्वोली के पास तो वहाँ पे एयर सैक्स के थ्रू एक्सचेंज होता है, ऑक्सीजन को ब्लड जो है आरबीसी खींच लेता है और डी जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको लंग्स में दे देता है, जिसको आप लोग बाहर छोड़ देते हैं। वहाँ से जो है ब्लड जब प्यूरिफाई हो जाता है, यानी कि ऑक्सीजन जब ले लेता है, तब जो है वो लेफ्ट आरटीएम में आता है हार्ट पे। लेफ्ट आरटीएम में आने के बाद वो लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है। लेफ्ट वेंट्रिकल जो है यहाँ से फिर से पंप करेगा पूरे ब्लड को, जो पूरे बॉडी पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो हार्ट का काम क्या है, पंपिंग करने का। और भी हार्ट में दो, चार चैम्बर होते हैं, जब मैंने आपको बताया, निचला पोर्शन जो है वो पंप करता है और अपर पोर्शन जो है वो रिसीव करता है। अगला चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Anaemic condition in humans occur due to the deficiency of, मनुष्य में रक्त अल्पता की स्थिति डैश की कमी से होती है। इसका आंसर है आरबीसी। तो आरबीसी काउंट जो है बच्चों वो ब्लड में कम हो जाता है। जैसा आप देख रहे होंगे पिक्चर में कि आरबीसी जो है ब्लड में फ्लो हो रहा है। ये राउंड सर्कल टाइप का जो मॉलिक्यूल है आरबीसी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रो, रोल प्ले करता है हमारे बॉडी में। ब्लड के थ्रू ये क्या करता है, ऑक्सीजन को लेता है। जो अब मैंने आपको पीछे भी बताया कि एयर सैक्स के थ्रू ब्लड जब जाता है लंग्स में हार्ट से, तो वो आरबीसी ही है जो ऑक्सीजन को ले लेता है अपने अंदर और फिर जब ट्रांसफ़र करता है तो पूरे टिश्यू में ट्रांसफ़र कर देता है ब्लड के थ्रू। तो आरबीसी काउंट एनेमिक कंडीशन में घट जाता है। तो एनीमिया जो है ज़्यादातर बच्चों में पाया जाता है, क्योंकि वो माँ का जो दूध पीते हैं उनमें दूध में जो है मिल्क में आयरन नहीं पाया जाता है, आरबीसी डेवलप नहीं हो पाता है। तो ये और प्रेग्नेंट प्रेग्नेंट वुमेन जो होते हैं उनमें ये एनीमिया ज़्यादा शिकार हो जाते हैं, हेमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, आरबीसी काउंट कम हो जाता है। तो इसका भी आप लोग को ध्यान रखना है कि ज़्यादातर जो है वो बच्चों में पाया जाता है जो माँ का दूध पीते हैं या नॉर्मली सिर्फ दूध दूध ही पीते हैं, कुछ खाते पीते नहीं हैं, तो उनमें ज़्यादा शिकार होते हैं एनीमिया का। और जो प्रेग्नेंट वुमेन है वो भी एनीमिया का ज़्यादा शिकार होता है। इसलिए जब लेडीज़ प्रेग्नेंट होती हैं तो डॉक्टर जो है उसे आयरन की गोली, विटामिन ट्वेल्व की गोली, बी ट्वेल्व की गोली देती है, आयरन की गोली तो कैल्शियम की देता है, ताकि वो उसकी कमी को पूरा कर सके। तो आयरन जो है, फॉलिकल एसिड जो है, इन सभी चीज़ों को कंप्लीट जो है आरबीसी बनाने में हेल्प करता है। तो आरबीसी का जो रोल है बच्चों वो पूरे बॉडी पार्ट्स में लंग्स से ऑक्सीजन को लेके ब्लड के थ्रू, ये ब्लड का कंपोनेंट है आरबीसी, जो कि ऑक्सीजन को आपके टिश्यू या सेल्स तक पहुंचाता है। अगला जो क्वेश्चन है, which of the following bacterium is responsible for conversion of milk into curd? कौन सा बैक्टीरिया जो है वो दूध को दही में कन्वर्ट करता है, जिम्मेदार कौन है?
इसका आंसर है लैक्टोबैसिलस। तो लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया है, इसके अंदर ये क्षमता होता है इस बैक्टीरिया के अंदर कि जो दूध में ग्लूकोज मौजूद है उसको कन्वर्ट कर देता है लैक्टिक एसिड में। तो एसिड जो है वो सॉर टेस्ट का होता है, तो खट्टापन जो दही में आप लोग को लगता है, पनीर हो गया चाहे दही हो गया, जो आप खाते हैं वो इसी बैक्टीरिया के वजह से खाते हैं, क्योंकि ये बैक्टीरिया अगर नहीं होता तो हम लोग दही नहीं खा पाते या पनीर नहीं खा पाते या चीज़ जो हम लोग खाते हैं वो नहीं खा पाते हैं। तो ये बैक्टीरिया जो है वो रॉड शेप का होता है और ये नॉन स्पोर फॉर्मेटिव, यानी कि ये स्पोर जो है वो नहीं फॉर्म करता है, ये डायरेक्टली मल्टीप्लाई हो जाता है। तो ये बैक्टीरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, जिससे हम लोग आज दही खा पा रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, तो लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया है ये रॉड शेप ग्रुप का बैक्टीरिया है जो कि ग्लूकोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करता है। तो लैक्टिक ये इसका जो इस्तेमाल है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया का, ये बड़े-बड़े इंडस्ट्री में किया जाता है। फॉर सोर मिल्क, जो खट्टा दूध आता है, चीज़ या योगार्ट जो हम लोग खाते हैं उसके कन्वर्जन के लिए, उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, the disease of cirrhosis affect which of the following organ in the human body. Cirrhosis रोग मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है? इसका आंसर है लीवर। तो लीवर जो है बच्चों, सिरोसिस जो बीमारी है ये लीवर के, लीवर की बीमारी है, यानी कि परमानेंट डैमेज हो जाता है। सिरोसिस में परमानेंट डैमेज होता है लीवर का, लीवर जो है परमानेंटली डैमेज हो जाता है, एक ऐसा स्ट्रक्चर वो ले लेता है जिसके बाद वो वापस अपने शेप में नहीं जाता है, यानी कि लीवर जो है वो मोटा हो जाता है। तो सिरोसिस जो है, साइंस कहती है कि सिरोसिस कई सारे स्टेजेस से गुजरता है। अगर हम लोग साइंस के रूप में देखें तो पहला स्टेज जो होता है सिरोसिस का, उसमें जो है कोई भी सिम्टम्स आपको नहीं दिखेगा, बहुत ही मामूली सा फर्क होता है सिम्टम्स में, तो आपको उसको असर जो है नहीं दिखेगा। स्टेज टू में थोड़ा सा स्कार्सिंग होता है, यानी कि बूंद बूंद टाइप का, गोल गोल टाइप का जो है, अ, लिवर जो है फूल जाता है, और जो है अगले स्टेज में टोटली परमानेंट ऐसा स्ट्रक्चर वो ले लेता है जिसके बाद वापस अपने शेप में नहीं जा पाता है। तो ये जो है कंटिन्यूसली जो अल्कोहल लेते हैं उनको भी हो सकता है, या जो लगातार बीमार हैं या किसी बीमारी से ग्रसित हैं उनको भी हो सकता है। तो सिरोसिस जो है बीमारी, ये एक बहुत ही जटिल बीमारी है जहाँ पे सेल जो है डिवाइड नहीं होते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि लीवर सेल जो है इसके अंदर सबसे ज़्यादा डिवीज़न कैपेबिलिटी होती है, सबसे ज़्यादा मल्टीप्लाई हो सकते हैं। तो अगर लीवर में आपको कोई बीमारी हो भी जाती है तो ठीक हो जाता है, पर ये सिरोसिस ऐसी बीमारी है जिसको कोई इलाज नहीं है, ये ठीक नहीं होता है। ये एक ऐसे स्ट्रक्चर को गेन कर लेता है जो वापस अपने शेप में नहीं जाता। जैसा आप देख रहे होंगे कि ये दो लोब हैं इसके, एक होता है ये left lobe and right lobe. तो जो इधर का लोब होता है लेफ्ट वाला वो थोड़ा पतला होता है और राइट लोब जो होता है वो थोड़ा मोटा होता है। अगला जो क्वेश्चन है, Which of the following is a psychiatric treatment in which seizures are electrically induced inside the patient to provide relief from psychiatric illness? निम्नलिखित में से कौन सा एक मनोरोग उपचार है जिसमें रोगी के अंदर विद्युत रूप से दौरे की प्रेरित किया जाता है ताकि मानसिक बीमारी से राहत मिल सके? इसका आंसर है इलेक्ट्रोकॉन्वल्सिव थेरेपी, यानी कि विद्युत चिकित्सा। तो जो विद्युत चिकित्सा होती है बच्चों, इसमें इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है पेशेंट को। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर हमारा हड्डी टूट जाए तो हड्डी के डॉक्टर के पास जाएंगे, हम बीमार पड़ जाएं तो हम डॉक्टर के पास जाएंगे, बुखार के लिए दवा खाएंगे। लेकिन एक मेंटल प्रॉब्लम भी होता है, क्योंकि जो ब्रेन होता है उसमें न्यूरॉन्स होते हैं और जो नर्व सेल्स न्यूरॉन्स होते हैं वो मल्टीप्लाई नहीं होते हैं। ब्रेन हमेशा हमारा वर्किंग कंडीशन में होता है, बहुत ही, इसीलिए इसको बहुत ही प्रोटेक्ट करके रखा गया है। कितने सारे लेयर्स हैं ब्रेन के लिए ताकि वो उसको कोई फ़र्क ना पड़े। इसके जो न्यूरॉन्स होते हैं, जो सेल्स होते हैं, वो डिवाइड नहीं होते हैं, एकदम ही डिवाइड नहीं होते हैं। तो जो मेंटल प्रॉब्लम है, जैसे मान लीजिए कुछ साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स इलनेस ऐसा होता है कि बहुत दिनों से हम बीमार हैं, हम जो है अच्छे से खा नहीं रहे हैं, अच्छे से पी नहीं रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ जो है हमारे दिमाग में घर कर गई है, बैठ गई है, जिसके वजह से हम बहुत सोच में डूब गए हैं। साइकेट्रिक इलनेस जो है ये इलेक्ट्रिक शॉक से ठीक किया जाता है। बहुत ज़्यादा लोग जो हैं कई कई बार डिप्रेशन में चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा सोचने लगते हैं। तो एक हार्मोन जो रिलीज़ होता है ब्रेन में, जिसका बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, जो हमारे थिंकिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अगर ज़्यादा रिलीज़ होता है तो हाई कुछ भी सोचने लगते हैं या बहुत एडवांस सोचने लगते हैं, और अगर कम रिलीज़ होगा तो हम डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो इसका बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, जो कि हार्मोन थिंकिंग के लिए हमारे रिस्पॉन्सिबल है। वो बैलेंस रहेगा तभी हमारा ब्रेन प्रॉपरली वर्क करेगा। तो ये एक साइकेट्रिक इलनेस है, इसका इलाज जो है वो साइकेट्रिस्ट ही कर सकता है, उसके पास हमें जाना चाहिए। अगर हमें फील होता है कि हम मेंटल प्रॉब्लम से ग्रसित हैं तो हमें साइकेट्रिक के पास जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, which of the following hormone is secreted by the posterior pituitary gland? निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पार्श्ववर्ती पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है?
इसका आंसर है ऑक्सीटोसिन। तो जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है ये पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा सिक्रेट होता है, जो कि हमारे ब्रेन में मौजूद होता है। ये डक्टलेस ग्लैंड है। तो डक्टलेस ग्लैंड जो है पिट्यूटरी ग्लैंड, वो ऑक्सीटोसिन नाम का हार्मोन सिक्रेट करता है, जो कि फीमेल्स में ज़्यादा मात्रा में सिक्रेट होता है, क्योंकि ऑक्सीटोसिन का जो मतलब है वो चाइल्ड बर्थ, यानी कि ये चाइल्ड बर्थ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जब चाइल्ड बर्थ होता है तो ये यूटेरस, जो ऑक्सीटोसिन है, यूटेरस के मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट और एलोंगेट होने का सहूलियत प्रदान करता है, ताकि जो है आसानी से बच्चा जो है बॉडी से बाहर आ सके। और तुरंत बाद जो माँ जो है दूध पिलाती है तो दूध का भी सेक्रेशन जो है ये ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन है उसी के वजह से होता है। तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो है ये इसे बॉन्डिंग हार्मोन भी कहा जाता है, क्योंकि जब कि कोई भी महिला जब बच्चे को जन्म देती है तो वो पहले से माँ के गुण को सीख के नहीं आती है, लेकिन जब वो बच्चे को जन्म देती है तब ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन काम करता है और वो माँ के तरह बिहेव करने लगती है। जब बच्चे को देखती है तो एक बॉन्ड बन जाता है, एक अटैचमेंट बन जाता है। अगर बच्चा उसे दूर कर दिया जाए तो वो तड़प जाएगी और छिलमिला जाएगी। इसलिए उसका जो तड़प है, जो चाह है, जो अटैचमेंट है, बॉन्डिंग है, उसी बॉन्डिंग को मजबूत करता है ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन। इसीलिए इसे बॉन्डिंग हार्मोन भी कहा जाता है और इसे लव हार्मोन के रूप में ज़्यादा जाना जाता है, यानी कि जो लव के लिए रिस्पॉन्सिबल है, प्यार जो आप लोग को होता है ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स के वजह से ही होता है। तो ये मेल फीमेल में दोनों में पाया जाता है, लेकिन फीमेल में ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, क्योंकि इसका काम जो है वो फीमेल्स में ज़्यादा है। बच्चे को जन्म देना, दूध पिलाना, उनकी बॉन्डिंग, माँ से बच्चे की बॉन्डिंग, ये सारी चीज़ें जो है ये ज़्यादा उनमें फंक्शन है। इस वजह से ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो है उनमें ज़्यादा पाया जाता है। और लव भी जो है, अगर कोई लड़की अगर प्यार में सीरियसली हो गई तो वो बहुत ही ज़्यादा अटैच हो जाती है, बहुत ही कन्फाइन हो जाती है। ये इसी हार्मोन की वजह से होता है, इसीलिए इसे लव हार्मोन भी कहा जाता है। अगला जो क्वेश्चन है, Chitin is produced in dash and transported to dash in xylem where it promotes cell division. Chitin का उत्पादन डैश और ले जाया जाता है डैश में, जाइलम में, जहां यह कोशिका विभाजन को बढ़ावा देता है। इसका आंसर है रूट्स।
जिटिन एक प्लांट हार्मोन है जो कि रूट्स में प्रोड्यूस होता है, रूट्स के द्वारा सेक्रेट किया जाता है और इसे जाइलम के through upper part of a plant यानी कि सूट सिस्टम में भेज दिया जाता है ताकि जो सूट सिस्टम है वो अच्छे से डेवलप हो सके, एक पेड़ का रूप ले सके। सारा डेवलपमेंट जो है डालियाँ, ब्रांचेस, प्लांट्स जो यानी कि लीव्स का जो डेवलपमेंट होता है, लीव्स का जो ग्रीन पिगमेंट है क्लोरोप्लास्ट, इनका डेवलपमेंट हो सके। जिटिन का जो फॉर्मूला है C ten H thirteen N five O, तो ये जो फॉर्मूला है जिटिन का, ये एक प्लांट हार्मोन है जो कि प्लांट्स के अपर पार्ट यानी कि सूट सिस्टम के डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अगला क्वेश्चन है, Which of the following cell organelle is found in the plant cell but not in the animal cell? निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकांग पादप कोशिका में पाया जाता है लेकिन जंतु कोशिका में नहीं? इसका आंसर है क्लोरोप्लास्ट। तो क्लोरोप्लास्ट जो है ये लीफ में होता है जो कि ग्रीन पिगमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे क्लोरोप्लास्ट छोटे-छोटे पिगमेंट्स जो आपको दिख रहे होंगे कैसे ट्रेवल कर रहे हैं, तो ये पत्तों का माइक्रोस्कोपिक इमेज लिया गया है। क्लोरोप्लास्ट इसी तरीके से होता है जो लीफ के ग्रीन होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो क्लोरोप्लास्ट जो है वो एनिमल सेल में मौजूद नहीं होता है, ये सिर्फ प्लांट सेल में मौजूद होता है। अगला क्वेश्चन है, mitochondria is absent in which of the following cell in the human body? मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है? इसका आंसर है रेड ब्लड सेल्स। तो रेड ब्लड सेल्स का जो सेल होता है उनमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। बाकी जितने भी ऑर्गन्स हैं, टिश्यूज हैं या जो सेल्स रिस्पॉन्सिबल हैं टिश्यूज फॉर्मेशन के लिए, ऑर्गन फॉर्मेशन के लिए, हर जगह हर सेल में माइटोकॉन्ड्रिया मौजूद होता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो है बच्चों ये पावर को जनरेट करता है, एनर्जी आप लोग को प्रोवाइड करता है पूरे बॉडी में, सारे सेल्स में एनर्जी को क्रिएट करता है और सारे बॉडी पार्ट्स में एनर्जी को सप्लाई गोल्गी बॉडी करता है। माइटोकॉन्ड्रिया सप्लाई नहीं करता है, सिर्फ एनर्जी को जनरेट करता है। तो इसी power house of the cell कहा जाता है इसीलिए, क्योंकि एनर्जी जनरेशन का जो काम है वो माइटोकॉन्ड्रिया ही करता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया पावर को जनरेट कैसे करता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो ऑक्सीजन को आरबीसी से लेता है और एक क्रेब्स साइकिल ज-, चलाता है। क्रेब्स साइकिल इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया का जो खोज है वो क्रेब्स नाम के साइंटिस्ट ने किया था, इसीलिए हम लोग उसे क्रेब्स साइकिल कहते हैं। वो क्रेब्स साइकिल जो है ऑक्सीजन के हेल्प से चलता है और 38 एटीपी को जनरेट करता है जो कि वन ग्लूकोज के बराबर होता है, इसीलिए हम लोग इसे power house of the cell कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो डबल मेम्ब्रेन बंडल ऑर्गेनेल है, बंडल के फॉर्म में है, डबल मेम्ब्रेन इसमें है, डबल झिल्ली है, तो ये बहुत ही प्रोटेक्टेड है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हम लोग के एनर्जी जनरेशन के लिए। जैसे हम लोग को कभी-कभी एनर्जी की कमी महसूस होने लगती है या हमें लगता है कि हम बहुत सुस्त हो गए हैं, शरीर में ताकत नहीं है, एनर्जी नहीं है, बॉडी पार्ट्स में हाथ उठा नहीं पा रहे हैं, पैर नहीं उठा पा रहे हैं, तो ये किस वजह से होता है? ऑक्सीजन की कमी की वजह से। यानी कि आरबीसी काउंट आपके बॉडी में कम हो गया है, जो ऑक्सीजन को सही तरीके से सेल्स तक नहीं लेके जा पा रहा है, क्योंकि अगर ऑक्सीजन की कमी नहीं होती तो आपकी बॉडी प्रॉपरली वर्क करती। तो आरबीसी की कमी की वजह, ऑक्सीजन की कमी की वजह से जो आरबीसी काउंट कम हो जाता है, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया में ब्लड को, ऑक्सीजन को लेके जाता है, और माइटोकॉन्ड्रिया जो है ऑक्सीजन को लेके क्रेब्स साइकिल चला के उसको एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। अगला जो क्वेश्चन है, which of the following is the study of inter relationship between plants and animal? निम्नलिखित में से कौन पौधे और जानवरों के बीच अंतर संबंधों का अध्ययन है? इसका आंसर है इकोलॉजी। तो इकोलॉजी जो है बच्चों, ये plants, animals and the environment, इन सब का इंटर रिलेशनशिप का स्टडी है, जो कि एक ब्रांच ऑफ BIOLOGY है जिसे हम लोग इकोलॉजी के रूप में पढ़ते हैं। तो ये BIOLOGY का ही ब्रांच है जो कि plants, animals and the environment के बीच के रिलेशंस के बारे में इसमें दिया हुआ है। अगला जो क्वेश्चन है, the chemoautotrophs use heat energy in the absence of sunlight to convert dissolve hydrogen and sulphide and carbon dioxide into. Chemoautotrophs सूर्य के प्रकाश की अनुपस्थिति में तापीय ऊर्जा का उपयोग घुलित हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तन करने के लिए करते हैं। इसका आंसर है ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो जो कीमो ऑटोट्रॉप्स है ये हीट एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं सन एनर्जी के, सनलाइट के एब्सेंस में, ताकि जो डिजॉल्व घुले हुए हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड है इनको कार्बनिक कंपाउंड में कन्वर्ट कर सके, यानी कि ऑर्गेनिक कंपाउंड में हम इसे कन्वर्ट कर सकें। जैसे आप देख रहे होंगे ये जो कीमो ऑटोट्रॉप बैक्टीरिया आपको दिख रहा है ये ही रिस्पॉन्सिबल होता है, हीट को यूज करता है, जो पानी में डिजॉल्व हाइड्रोजन सल्फाइड है और कार्बन डाइऑक्साइड है उसको ऑर्गेनिक कंपाउंड में कन्वर्ट करता है। अगला जो क्वेश्चन है, who gave the theory of natural selection to explain the organic evolution? जैविक विकास की व्याख्या के लिए प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया?
इसका आंसर है चार्ल्स डार्विन। तो चार्ल्स डार्विन जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे, ये बहुत ही जब इनका एज हो गया तब का पिक्चर है। तो चार्ल्स डार्विन ने हमें हमें एक्सप्लेन किया था कि ह्यूमन का जो इवोल्यूशन है वो कैसे हुआ। तो इन्होंने थ्योरी दी थी जो कि नेचुरल सिलेक्शन के द्वारा किया जाता है। तो जो भी रिप्रोडक्टिव एनिमल्स हैं या प्लांट्स हैं, तो ज़्यादातर ये एनिमल्स से फोकस किया था ह्यूमन के इवोल्यूशंस पे कि कैसे कैसे एनिमल्स का इवोल्यूशन हुआ है, अभी तक जो इवोल्यूशन चला है, किस तरीके से जो है जीवित जो प्राणी हैं वो डेवलप किए हैं अपने आप को, पॉपुलेशन को बढ़ाए हैं ओवर the generations, कैसे उन्होंने अपने आप को डेवलप किया है और इस इन्वायरमेंट में अपने आप को ज़िंदा रखा है, नई चीज़ों का विकास किया है। क्योंकि जब जीन्स ट्रांसफ़र होते हैं तो कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज़ जो हैं या कुछ क्वालिटी जो है इनहेरिट होते हैं सेल्स में, जीन्स में, जो कि जनरेशन बाय जनरेशन ट्रांसफ़र होते रहते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, what is the name of the enzyme that digest the high protein content present in soybeans and peas. यानी कि जो प्रोटीन है और सोयाबीन में जो मौजूद होता है हाई कंटेंट, उसको कौन पचाता है? सोयाबीन और मटर में मौजूद उच्च प्रोटीन सामग्री को पचाने वाले एंजाइम का नाम क्या है? इसका आंसर है प्रोटीज। तो प्रोटीज जो है, जब हम लोग सोयाबीन खाते हैं या पीस खाते हैं तो इसमें जो हाई कंटेंट प्रोटीन होता है उसको पचाने के लिए प्रोटीज रिलीज करता है। कुछ जो हम लोग खाना खाते हैं फूड में मौजूद होता है प्रोटीज, कुछ जो है स्मॉल इंटेस्टाइन के द्वारा सेक्रेट होता है प्रोटीज, कुछ बैक्टीरिया के द्वारा सेक्रेट किया जाता है, या जो छोटे छोटे प्राणी होते हैं माइक्रोब्स, उनके द्वारा जो हमारे बॉडी में मौजूद हैं वो सेक्रेट करते हैं प्रोटीज को, ताकि जो हमारा पाचन है वो फास्ट हो सके, प्रोटीन को पचा सके। अगला जो क्वेश्चन है, which component of the blood serve as our second defence mechanism against infection? रक्त का कौन सा घटक संक्रमणों के खिलाफ हमारे दूसरे रक्षा यंत्र के रूप में कार्य करता है? इसका आंसर है व्हाइट ब्लड सेल्स। तो डब्ल्यूबीसी से शॉर्ट में कहा जाता है। तो डब्ल्यूबीसी जो है बच्चों, हमारे ब्लड का पिगमेंट है। जैसे ब्लड में आरबीसी पाया जाता है, उसी तरीके से डब्ल्यूबीसी पाया जाता है, यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स, जो कि हमें इन्फेक्शन से बचाता है। अगर कोई भी बैक्टीरिया या वायरस हमारे बॉडी में आता है, यानी कि उसे फॉरेन इन्वेडर्स कहा जाता है हमारे बॉडी के लिए, सेल्स के लिए, तो जब कोई भी बैक्टीरिया या वायरस हमारे बॉडी में एंटर करता है तो उससे बचाव के लिए वाइट ब्लड सेल्स जो है बहुत ही एक्टिवली काम करता है। इसका जैसा आप शेप देख रहे होंगे यहाँ पे, इसमें लिम्फोसाइट्स को देखिए, मोनोसाइट्स, इजनोफिल्स, बेसिलोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, तो ये जो वाइट ब्लड सेल्स हैं उसके ये पार्ट्स हैं जो जिसमें ये मौजूद होता है। वाइट ब्लड सेल्स में ये सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। तो ये जो है हमें कोई किसी भी कीटाणु से, किसी भी वायरस से, किसी भी बैक्टीरिया से जो हमारे बॉडी को हार्म कर सकता है उससे बचाता है। इसीलिए हम इसे इन्फेक्सी-, इन्फेक्शन एजेंट भी कह सकते हैं, इन्फेक्शियस एजेंट भी इसे कहा जाता है। अगला जो क्वेश्चन है, which mineral helps in the absorption of oxygen in the blood? कौन सा खनिज रक्त में ऑक्सीजन के अवशोषण में मदद करता है? इसका आंसर है आयरन। तो आयरन जो है लौह पदार्थ जैसा आप जानते हैं, जो कि आरबीसी को बनने में हेल्प करता है। अगला जो क्वेश्चन है, what is the scientific name of the modern day humans? आधुनिक मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? इसका आंसर है होमो सेपियंस सेपियंस। तो इसे होमो सेपियंस सेपियंस इसलिए कहा जाता है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे होंगे कि मानव का विकास जो है ये धीरे धीरे homo habilis, homo erectus, homo neanderthalensis, homo sapiens sapiens. तो होमो सेपियंस सेपियंस बनने के लिए इतने सारे डेवलपमेंट हुए हैं ह्यूमंस में, जैसा कि आप एनिमेशन में भी देख रहे होंगे कि किस तरीके से सर जो है वो डेवलप किया है, ब्रेन डेवलप किया है, इसलिए इसका नाम जो है होमो सेपियंस सेपियंस कहा जाता है, क्योंकि ये होमो सेपियंस इडाल्टू का एंसेस्टर है, यानी कि उसके पूर्वज हैं। तो जो होमो सेपियंस इडाल्टू है वो हमारे पूर्वज हैं। तो आज का जो मॉडर्न डे ह्यूमन है उसका जो नेम है साइंटिफिक वो होमो सेपियन सेपियंस है। अगला क्वेश्चन है, the exposure of gaseous pollutant sulphur dioxide may cause. Gaseous प्रदूषक सल्फर डाइऑक्साइड के संपर्क में आने से डैश का कारण हो सकता है। इसका आंसर है ब्रोंकाइटिस एंड पल्मोनरी इफाइसेमा। तो पल्मोनरी इफाइसेमा क्या होता है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि लंग्स में एल्वोली होता है जिसमें एयर सैक्स मौजूद होते हैं जो ऑक्सीजन को कंटेन करके ब्लड में ट्रांसफ़र करता है। तो एयर सैक्स जो हैं, अगर आप कंटिन्यूअस सल्फर डाइऑक्साइड के कांटेक्ट में रहेंगे, इनहेल करेंगे उसको, तो एयर सैक्स जो हैं वो डिसरप्ट हो जाते हैं, यानी कि डैमेज हो जाते हैं। जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे बच्चों कि जो नॉर्मल और एल्वोली है ये कितना जो शेप है इसका गोल गोल है और जो डैमेज्ड है वो किस तरह से खुरदुरा हो गया है, काला पड़ गया है। तो एयर सेक डैमेज होने से ऑक्सीजन का सप्लाई सही तरीके से ब्लड में नहीं होता है, जिसे हम लोग पल्मोनरी एम्फाइसेमा कहते हैं या ब्रोंकाइटिस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following cell gets depleted when there is excessive bleeding during injury in humans. मानव में चोट के दौरान अत्यधिक रक्तस्राव होने पर निम्नलिखित में से किस कोशिका समाप्त हो जाती है? इसका आंसर है प्लेटलेट्स। तो जो प्लेटलेट्स है बच्चों, ये ब्लड का कंपोनेंट है। ब्लड के अलग-अलग कंपोनेंट्स होते हैं, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, हेमोग्लोबिन और प्लेटलेट्स। तो प्लेटलेट्स का जो फंक्शन होता है वो स्पेशली क्लॉटिंग के लिए होता है कि जब आपको कभी चोट लगे तो आपके शरीर से ब्लड बाहर ना निकल जाए। सारा ब्लड अगर बाहर निकल जाएगा तो कितनी सारी दिक्कतें हो सकती हैं, आप समझ सकते हैं इस चीज़ को। तो प्लेटलेट्स जो है वो क्लॉटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, आपके ब्लड के रिसाव को बचाता है ताकि हमारा ब्लड जो है वो शरीर से बाहर ना जाए। जल्दी से जल्दी प्लेटलेट्स जो है वो क्लॉट कर लेते हैं, आपस में एक दूसरे से चिपक जाते हैं, चिपक के पूरा जो है क्लॉटिंग बना लेते हैं, जम जाते हैं। तो जमने से क्या होता है कि ब्लीडिंग को रोका जा सकता है। तो जिनमें प्लेटलेट्स काउंट कम होता है उनमें ब्लीडिंग की समस्या होती है, यानी कि लेट से क्लॉटिंग होगा तो ब्लड का लॉस हो जाएगा। जब अगर किसी शरीर में प्लेटलेट से बहुत ही कम है तो कितना ब्लड उसके शरीर से बाहर निकल जाएगा, तो उसे खून चढ़ाना पड़ेगा। तो ये प्लेटलेट्स के कमी की वजह से होता है, इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है excessive bleeding during a injury in human. जब कभी चोट लगता है तो एक्सेसिव, एक्सेसिव ब्लीडिंग जो है किसके सेल्स के कमी की वजह से होता है। तो प्लेटलेट्स नहीं होगा तो एक्सेसिव ब्लीडिंग होना ही होना है, प्लेटलेट्स ही क्लॉटिंग को रोकता है। तो एक्सेसिव ब्लीडिंग जो है वो प्लेटलेट्स के कमी की वजह से होता है। अगला जो क्वेश्चन है, which of the following is not the function of the liver, largest gland in human body. निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत का कार्य नहीं करता है? इसका आंसर है प्रोटेक्ट्स गल ब्लाडर। तो गल ब्लाडर को प्रोटेक्ट करने का काम लीवर नहीं करता है। लीवर का काम है बाइल जूस को प्रोड्यूस करना, ताकि उसके साथ जो है वेस्ट प्रोडक्ट को निकाला जा सके और जो एक्स्ट्रा फैट्स होते हैं उसको हम तोड़ सकें। तो बाइल जूस जो है ये स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज किया जाता है जब पाचन क्रिया होता है, वहाँ पे वही वेस्ट प्रोडक्ट को लेके जाता है स्मॉल लार्ज इंटेस्टाइन में, और जो फैट्स ग्लोब्यूल्स होते हैं उसको तोड़ता है ताकि आसानी से पाचन क्रिया हो सके। तो लीवर का काम गल ब्लैडर को बचाना नहीं है।
गल ब्लाडर यानी कि पित्त की थैली, जैसा आप यहाँ पिक्चर में देख रहे होंगे, ग्रीन कलर का पित्त का थैली होता है। जो भी चिकन खाते होंगे तो जब उन्होंने लीवर को देखा होगा तो लीवर में एक हरे कलर की अटैचमेंट होती है, यानी कि गल ब्लाडर होता है, वो पित्त की थैली जिसे हम निकाल के फेंक देते हैं। अगला क्वेश्चन है, in human body the fluids involved in the exchange of substances between the cells and their immediate environment. मानव शरीर में कोशिकाओं और उनके तत्काल वातावरण के बीच पदार्थों के आदान प्रदान में शामिल तरल पदार्थ डैश। इसका आंसर है लिम्फ एंड ब्लड। तो लिम्फ एंड ब्लड जो है वो सब्सटेंस को एक्सचेंज करता है, यानी कि सेल्स जो है, सेल्स जो उसके आसपास के इन्वायरमेंट है, जैसे कि इमीडिएट इन्वायरमेंट का मतलब होता है जो जस्ट उससे जुड़ा हुआ इन्वायरमेंट है। जैसे एक सेल रखा हुआ है तो सेल के जस्ट बगल का इन्वायरमेंट जो होगा उससे जो सब्सटेंस का एक्सचेंज है, यानी कि ब्लड जो है, सेल, ब्लड क्या करता है, ब्लड जो है वो सेल्स में ऑक्सीजन को ट्रांसफ़र करता है, जो वो लंग्स से लेके आता है आरबीसी पिगमेंट, वो ब्लड के जरिए से आता है और ऑक्सीजन को सेल में देता है। और सेल क्या करता है, अपने वेस्ट प्रोडक्ट को ब्लड में दे देता है, यानी कि CO2 जो है और जो इम्प्योरिटीज जो फिल्टर करती है, किडनी जो फिल्टर करता है इम्प्योरिटीज, यूरिया जो बना लेता है और लंग्स में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड आता कहाँ से है? तो ये सेल्स जो है जब अपने फंक्शंस को करता है तो सारे वेस्ट प्रोडक्ट को ब्लड में रिलीज कर देता है। तो ब्लड में रिलीज यानी कि एक्सचेंज ऑफ सब्सटेंसेस जो होते हैं सेल्स और उसके इमीडिएट इन्वायरमेंट में, ये lymph and lymph and blood के थ्रू होता है। लसिका, जिसे हम लोग हिंदी में लिम्फ को लसिका कहते हैं और ब्लड को रक्त कहते हैं। तो लसिका और रक्त जो है वो सब्सटेंस को कैरी करने में हेल्प करता है। जैसे आप यहाँ पिक्चर में देख रहे होंगे, लिम्फ का जो कनेक्शन है पूरे बॉडी में, ये ब्लू कलर से दिखाया हुआ है, सॉरी ग्रीन कलर से दिखाया हुआ है लिम्फ का स्ट्रक्चर पूरा, जैसे आप देख रहे होंगे। तो लिम्फ जो है वो एक्सचेंज ऑफ सब्सटेंसेस के लिए हेल्प करता है, ताकि जो सेल है अपने वेस्ट को रिमूव कर सके और जो उसके काम का चीज़ है वो बॉडी से ब्लड से ले सके।
अगला क्वेश्चन है, which of the following food intake is the predominant supplier of the sodium to our body. निम्नलिखित में से कौन सा भोजन हमारे शरीर को सोडियम का प्रमुख आपूर्ति करता है?
तो इसका आंसर है वेजिटेबल्स। तो जो भी रिक्वायरमेंट हमारे बॉडी में होती है सोडियम की, वो रिक्वायरमेंट जो है वेजिटेबल्स के द्वारा सबसे ज़्यादा फुलफिल किया जाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा सोडियम जो है वेजिटेबल्स में पाया जाता है। और जो कॉमन सॉल्ट या टेबल सॉल्ट आप लोग खाते हैं उसमें भी सोडियम पाया जाता है। सॉल्ट का तो फॉर्मूला ही है NaCl, यानी कि सोडियम प्लस और Cl minus मिलके बना है। तो सोडियम की मात्रा जो है नमक में और सबसे ज़्यादा जो है वेजिटेबल्स के जरिए से हमारे बॉडी में इस रिक्वायरमेंट को पूरा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following muscle fibers in human is capable of contracting and relaxing all the time without fatigue? मनुष्यों में निम्नलिखित में से कौन सा मांसपेशी फाइबर बिना थकान के हर समय सिकुड़ने और आराम करने में सक्षम है? इसका आंसर है कार्डियाक मसल्स। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पिक्चर में, कार्डियाक मसल्स जो है हार्ट में पाया जाता है। जो मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में बताया कि जो हार्ट का लोअर पोर्शन है उसको पंप करने का वर्क है, तो पंप करने के लिए बहुत सारे मसल्स ज़्यादा मात्रा में चाहिए, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मसल्स ये होते हैं कार्डियाक मसल्स। सबसे ज़्यादा मसल बिना इसमें हड्डी नहीं होती है, फिर भी ये सबसे ज़्यादा मजबूत होते हैं कार्डियाक मसल्स। अगर ये रुक जाएगा, थक जाएगा मसल, तो आपका हार्ट बंद हो जाएगा। हार्ट बंद हो जाएगा यानी कि डेड कंडीशन, तो आप मर जाएंगे। तो इसीलिए ये जो मसल्स है इस तरीके से कैटेगराइज किया हुआ है कि कभी ये थकता नहीं है, यानी कि इस मसल्स में आपको माइटोकॉन्ड्रिया सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाएगा, जो इस मसल्स को थकने नहीं देता है, लगातार एनर्जी को प्रोवाइड करता रहता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following statement is not true about genes? निम्नलिखित में से कौन सा कथन जीन के बारे में सत्य नहीं है? इसका आंसर है genes are incapable of undergoing any change, यानी कि किसी भी परिवर्तन या कोई भी चेंज जीन्स में नहीं होता है। जैसा कि आप जीन्स का स्ट्रक्चर देख रहे होंगे, जीन्स से ही डीएनए बनता है, डीएनए का जो हिस्सा होता है जीन्स के जरिए से प्रिपेयर होता है। तो जब हमारा एम्ब्रियो फॉर्मेशन होता है, जायगोट बनता है, फीमेल और मेल गैमेट जब आपस में फ्यूज होते हैं, जायगोट बनते हैं और सेल डिवीजन होने से एम्ब्रियो यानी कि भ्रूण बनता है। तो एम्ब्रियो जब बनता है तो मैटरनल और पैटर्नल जो जीन्स होते हैं उन्हीं को कॉपी करके डीएनए कॉपिंग की जाती है। तो कॉपिंग इसलिए की जाती है ताकि जो हमारा ढांचा है, शरीर का स्ट्रक्चर जो है वो मेंटेन हो सके, सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो जीन्स में इनहेरिट होती है, छुपी हुई होती है। तो जो कैरेक्टरिस्टिक है अगर वही बदल जाएगा तो हमारा जो ढांचा है, जो बनावट है वो सेम टू सेम कैसे होगा एज it is, जैसे हमारे माँ बाप हैं। तो इसी तरीके से इसीलिए हर इंसान जब रिप्रोड्यूस करता है तो अपने अपने जैसा ही एक मानव या अपने जैसा ही जीव को पैदा पैदा करता है। इसीलिए जीन्स में कोई भी चेंजेस नहीं हो सकते हैं। जीन्स अगर चेंज हो जाएगा तो सारी चीज़ें ही बदल जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, Which of the following can be caused in humans due to continuous exposure of high concentration carbon monoxide? Carbon monoxide की उच्च सांद्रता के निरंतर संपर्क के कारण मनुष्य में निम्नलिखित में से क्या हो सकता है? इसका आंसर है कोमा फॉलोड बाय डेथ, यानी कि कोमा को जो हाफ डेथ कहा जाता है। कोमा यानी कि आपका ब्रेन काम करना बंद कर दिया है। कोमा एक ऐसी कंडीशन है जिस कंडीशन में ब्रेन वर्क करना, फंक्शन करना बंद कर देता है। ऐसे नॉर्मल जो व्यक्ति होते हैं, नॉर्मल पर्सन्स जो अलाइव हैं, उनमें ब्रेन कंटिन्यूअसली वर्क करता रहता है। जैसे हार्ट जो है परमानेंट वर्क करते रहता है, इसी तरीके से ब्रेन भी कंटिन्यूअस वर्क करते रहता है। इसीलिए अगर आपको नींद में मच्छर काटे या कोई मारे तो आप उसका तुरंत रिस्पॉन्स देते हैं। ये ब्रेन लगातार काम करता है, इस वजह से आप उसका रिस्पॉन्स दे पाते हैं। तो जब ब्रेन काम करना बंद कर देता है तो वो सिचुएशन होती है कोमा, यानी कि हाफ डेथ। उससे बाहर निकलने का चांसेस बहुत ही जीरो है, मतलब बहुत ही कम चांस होता है, बहुत ही कम ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कोमा से बाहर निकल पाते हैं, वरना कोमा के बाद फिर डेथ होता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड इतना हार्मफुल गैस है कि अगर हाई कंसंट्रेशन में उसको इनहेल किया जाए, यानी कि अंदर लिया जाए, तो वो कोमा का शिकार इंसान हो सकता है। अगर बराबर अगर कार्बन मोनोऑक्साइड अगर लो कंसंट्रेशन में भी कहीं भी हल्का फुल्का, तो वो भी एक बीमारी को जन्म देता है, जो भीतर ही धीरे धीरे नए नए बीमारियों को जन्म देता है, तो वो भी बहुत ही हार्मफुल है। तो हमें कार्बन मोनोऑक्साइड से बच के रहना चाहिए। हल्का सा भी अगर वो अंदर गया तो वो हमारे लिए हार्मफुल होता है। अगला क्वेश्चन है, Which part of the flower becomes seed after undergoing fertilization? निषेचन के बाद फूल का कौन सा भाग बीज बन जाता है? इसका आंसर है ओव्यूल। तो आपने जानते होंगे, प्लांट किंगडम आपने पढ़ रखा होगा कि एंजियोस्पर्म के जो भी प्लांट होते हैं इस कैटेगरी के, इन्होंने फर्टिलाइजेशन के लिए एक नया ही कैरेक्टरिस्टिक को डेवलप किया है फ्लावर के रूप में। आम का पेड़ हो गया, अमरूद का पेड़ हो गया, पपीते का पेड़ हो गया, कोई भी जो आपने पेड़ देखा होगा इसमें पहले फूल आते हैं। फूल आते हैं तो फूल में मेल और फीमेल पार्ट दोनों होते हैं, जिसे हम स्टिग्मा कहते हैं या स्टाइले एंथर। तो एंथर जो होता है वो पोलन ग्रेन वहाँ प्रोड्यूस होता है। पोलन ग्रेन जैसा आप इस पिक्चर में देख रहे होंगे, ये जो आपको ब्लैक कलर के दिख रहे हैं यहाँ पे, ये एंथर है, स्टिग्मा है, तो एंथर है और स्टाइले है नीचे का पोर्शन जो है, तो स्टेमन कहा जाता है इसको। मेल जो पार्ट होता है उसको स्टेमन कहा जाता है और जो फीमेल पार्ट होता है उसको स्टिग्मा कहा जाता है। तो एंथर जो पार्ट होता है सबसे ऊपरी भाग मेल का, वहाँ पे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस होता है। फिर ये पॉलिनेशन होता है, सेल्फ पॉलिनेशन भी होता है, क्रॉस पॉलिनेशन भी होता है। सेल्फ पॉलिनेशन यानी कि हवा के जरिए या पानी के जरिए पोलन जो है वो स्टिग्मा में चला जाए। जो मेल गैमेट प्रोड्यूस किया है एंथर ने वो स्टिग्मा में जाएगा, वो ओव्यूल के अंदर जाके एग से फ्यूज होके सीड बनाएगा, यानी कि जायगोट बनाएगा, एम्ब्रियो बनाएगा, फिर सेल डिवीजन होगा, फिर वो सीड बनेगा। और जो फ्लावर है यानी कि ओवरी है, जो आप बाहरी पोर्शन देख रहे होंगे यहाँ पे, जैसे यहाँ आपको दिख रहा होगा, जो ये बाहरी पोर्शन है फूल का, जहाँ ये बीज बनता हुआ दिख रहा है आपको, ये देखिए पोलन ग्रेन जो है स्टिग्मा में आया, उसके बाद ये ओव्यूल में जाके जायगोट बनेगा, फर्टिलाइज होगा और ओव्यूल जो है सीड में बदल जाएगा और बाहरी जो ओवरी पोर्शन होता है वो फल बन जाता है। अमरूद आप खाए होंगे तो अंदर में बीज होता है, सेब भी खाए हैं तो अंदर में बीज होता है। तो जो बीज होता है वो ओव्यूल फर्टिलाइज होके बीज बन जाता है, जिस, जिसके अंदर ये कैपेसिटी होती है कि वो नए पेड़ को जन्म दे सके। तो ये जो बीज होता है ये नए प्लांट्स को जन्म देता है। तो ये रिप्रोडक्शन इस तरीके से फ्लावर में या प्लांट्स में होता है बच्चों, ये आप सभी लोग जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, pulmonary artery carries a blood to the lungs from which chamber of the heart? फुफ्फुसीय धमनी रक्त को हृदय के किस कक्ष में फेफड़े तक ले जाती है? इसका आंसर है राइट वेंट्रिकल। तो जैसा मैंने आपको पहले ही क्वेश्चन में बता चुका हूं पहले ही कि जो वेंट्रिकल पोर्शन यानी कि लोअर पार्ट जो होता है वो पंप करता है। तो जो राइट वेंट्रिकल है लेफ्ट आरटीएम में, राइट आरटीएम में जो राइट वाला पोर्शन है, राइट आरटीएम यानी कि अपर पोर्शन जो है वहाँ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, फिर वो राइट वेंट्रिकल में जाता है और वहाँ से ये पंप कर देता है लंग्स की तरफ। तो लंग्स में जो ब्लड है वो राइट वेंट्रिकल से जाता है हट के, जो कि लंग्स में चला जाता है, वहाँ पे प्यूरिफाई होके ये लेफ्ट आरटीएम में आता है, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है, उसके बाद वहाँ से पंप करके पूरे बॉडी में भेज दिया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, which technique is used for the survival of the patient when both the kidneys fail to work? जब दोनों गुर्दे काम नहीं कर रहे होते हैं तो रोगी के जीवित रहने के लिए कौन सी तकनीक का उपयोग किया जाता है? इसका आंसर है डायलिसिस। तो डायलिसिस सभी ने सुन रखा है। तो डायलिसिस जो प्रक्रिया है ये उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब किडनीज काम नहीं कर रही हैं। किसी भी पेशेंट या किसी भी व्यक्ति का जब दोनों किडनी फेल हो जाता है तब हम लोग डायलिसिस करते हैं या फिर किडनी ट्रांसप्लांट करते हैं। जब हमें कोई नई किडनी देने को राजी हो जाता है, हमारा किडनी ब्लड ग्रुप मैच हो जाता है तो किडनी का ट्रांसप्लांटेशन किया जाता है। तो जब तक किडनी का ट्रांसप्लांटेशन नहीं किया जा रहा है तब तक के लिए एक आर्टिफिशियल किडनी लगाया जाता है हमारे बॉडी में, ताकि वो किडनी के तरह ब्लड से इम्प्योरिटीज़ को निकाले। जिस तरीके से किडनी ब्लड के इम्प्योरिटीज़ को निकाल लेता है, सारे इम्प्योरिटीज़ को निकाल के यूरिया में कन्वर्ट करके यूरिन ट्रांसफॉर्मेशन करता है और वो यूरेथ्रा के थ्रू बाहर निकल जाता है। इसी तरीके से जो आर्टिफिशियल किडनी है वो ब्लड के इम्प्योरिटीज़ को, यूरिया को निकाल लेता है, बट ये यूरिन में कन्वर्ट नहीं करता है, वो एक जगह एक्यूमुलेट हो जाता है, फिर इसको हमें निकालना पड़ता है। जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे कि ये, ये जो अरेंजमेंट है डायलिसिस किया जा रहा है, ये देखिए यहाँ से ब्लड जो है नीचे वाला पोर्शन देखिए आप, यहाँ से ब्लड को इसके अंदर डाला जा रहा है, यहाँ डायलिसिस होता है, फिल्टर होने के बाद ये जो क्लीन ब्लड है ये वापस नसों में भेज दिया जाता है। तो यही डायलिसिस करने का तरीका है बच्चों। इसी तरीके से जब किसी पेशेंट का किडनी फेल हो जाता है तो हम आर्टिफिशियल किडनी के जरिए उसका डायलिसिस करते हैं और इस इंसान को जिंदा रखने की कोशिश करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which part of the leaf make carbon dioxide available for photosynthesis? पत्ती का कौन सा भाग प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड उपलब्ध कराता है? इसका आंसर है स्टोमेटा। तो जो स्टोमेटा होते हैं वो लीफ में बहुत ही छोटे-छोटे पोर्स होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते हैं बच्चों, ये बहुत ही छोटे-छोटे पोर्स होते हैं। तो स्टोमेटा का नाम है जो ये ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों स्टोमेटा आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। जब ओपन होता है स्टोमेटा तब ये कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर लेता है, फिर ये बंद हो जाता है और अपने फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को करने के बाद जब उसके प्रोडक्ट्स बनते हैं ग्लूकोज, वाटर एंड ऑक्सीजन, तब ये ऑक्सीजन को भी रिलीज करता है एटमॉस्फेयर में और वाटर भी रिलीज करता है। अगर इसके पास एक्सेस ऑफ वाटर प्रेजेंट है तो वाटर को भी रिलीज कर देता है इस स्टोमेटा पोर्स में, ताकि वो यहाँ, अ, जो एक्स्ट्रा जो वाटर है प्लांट में, जिसके वजह से प्लांट की बहुत सारे फंक्शंस रुक सकते हैं, तो पानी को भी ये बाहर निकाल देता है ट्रांसपिरेशन के प्रोसेस से। ट्रांसपिरेशन यानी कि भाप के जरिए वो एटमॉस्फेयर में मिल जाता है। तो ये दोनों चीज़ों को निकालता है, जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे, O2 भी निकालता है और H2O को भी निकालता है। तो स्टोमेटा ओपनिंग होती है लिप्स में, जिसके जरिए से ये दोनों काम किया जाता है। और इसमें CO2 भी अंदर जाता है ताकि ये अपने फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को कर सके। अगला क्वेश्चन है, which of the following gland secretes enzymes as well as hormones. निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि एंजाइम के साथ-साथ हार्मोन का भी स्राव करती है? इसका आंसर है पेनक्रियाज। तो पेनक्रियाज है जो बच्चों, जो लीवर के जस्ट नीचे होता है, जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे। तो पेनक्रियाज का जो हेड है, ये जो कवर है पूरा, ये पेनक्रियाज का हेड है, बीच में जो है पेनक्रियाज की बॉडी है, और जो लास्ट में है वो पेनक्रियाज का टेल है। इस तरीके से इसको हम लोग कहते हैं। और जो ये बीच में आप देख रहे होंगे ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर, ये डक्ट है जहाँ से पेनक्रियाटिक जूस रिलीज करता है, यानी कि एंजाइम को रिलीज करता है ये डाइजेशन के लिए। और ये एक इंसुलिन नाम का ग्लैंड को भी सिक्रीट करता है, जो कि हमारे ब्लड में शुगर लेवल को मेंटेन करता है। तो जिस व्यक्ति को भी शुगर की बीमारी होती है तो ये इंसुलिन जो है प्रॉपर मात्रा में रिलीज नहीं कर पाता है पेनक्रियाज, जिसके वजह से शुगर लेवल जो है ब्लड में बढ़ जाता है और वो पेशेंट जो है शुगर का बीमार हो जाता है, शुगर उसको बीमारी हो जाती है। तो जैसा कि आपने देखा कि पेनक्रियाज जो है लीवर के जस्ट नीचे मौजूद होता है, ये आउटवर्ड टाइप का होता है, इसका जो हेड है ये कवर्ड होता है गल ब्लाडर से। और ये जो आप देख रहे हो कॉमन ओपनिंग डक्ट है, यहाँ पे बाइल डक्ट ओपनिंग कॉमन है। और जो इसका बीच का पोर्शन है इसे हम लोग पेनक्रियाज बॉडी कहते हैं, और ये पेनक्रियाज टेल है। और जो बीच में हरी कलर की लाइन गई हुई है ये पेनक्रियाटिक डक्ट है। तो पेनक्रियाज जो है वो हार्मोन को भी सेक्रेट करता है और एंजाइम को भी सेक्रेट करता है। जो ये एंजाइम सेक्रेट करता है पेनक्रियाटिक जूस, जिसे हम लोग डाइजेशन में हेल्प होता है, और ये स्मॉल इंटेस्टाइन में उसको रिलीज कर देता है जहाँ पे कंप्लीट डाइजेशन होता है। फिर जो है वो डाइजेशन जो है वेस्ट प्रोडक्ट जो है डायरेक्टली हमारा लार्ज इंटेस्टाइन में चला जाता है, वहाँ से फिर एनएस के थ्रू बाहर निकल जाता है। और ये जो इंसुलिन सेक्रेट करता है, जो हार्मोन सेक्रेट करता है, ये इसे ब्लड में छोड़ देता है, जो हमारे ब्लड के शुगर लेवल को मेंटेन करता है। तो जब इंसुलिन प्रॉपर मात्रा में रिलीज होगा तो ब्लड में हमारे शुगर लेवल को मेंटेन करेगा। अगर ये प्रॉपर मात्रा में रिलीज नहीं होता है तो ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है और कभी-कभी घट भी जाती है। अगर बहुत ही ज़्यादा कम रिलीज करेगा तो घट भी जाती है, या बहुत ज़्यादा रिलीज करेगा तो घट जाएगी, बहुत ही कम हो जाएगी। और जब रिलीज नहीं करेगा तो शुगर लेवल बढ़ जाएगा। तो इससे जो है शुगर बीमारी हो सकता है। शुगर की जो बीमारियां होती है लोगों को, इसी के कारण होती है कि पेनक्रियाज जो है वो सही से फंक्शन नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है, Which among the following is known as the control room of the cell? निम्नलिखित में से किसे कोशिका के नियंत्रण कक्ष के रूप में जाना जाता है? इसका आंसर है न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस जैसा कि आप जानते हैं सेल के सेंटर में होता है। आप देख रहे होंगे अलग-अलग इसके पोर्शन हैं न्यूक्लियस के। अदर आउटर मेम्ब्रेन जो बाहरी मेम्ब्रेन, बाहर जो झिल्ली है, इनर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियोप्लाज्म, क्रोमेटिन, स्ट्रैंड्स, राइबोसोम्स बाहर में इसके पोर्स के रूप में है और ये न्यूक्लियर पोर्स हैं। तो न्यूक्लियस जो है इसे control room of the cell कहा जाता है, क्योंकि ये जो है बहुत से ऐसे रिप्रोडक्शन या ऐसे ग्रोथ को छुपा के रखता है अपने अंदर और सेल के ग्रोथ को कंट्रोल करता है। जब सेल डिवाइड होता है या सेल अपने आप को बढ़ाता है तो न्यूक्लियस ही सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है, इसीलिए इसे control room of the cell कहा जाता है। सारी चीज़ों का जो रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो न्यूक्लियस की है। इसमें बहुत सी चीज़ें हैं वो जो इनहेरिट रहती है और सेल के फंक्शन के प्रॉपर फंक्शन के लिए, प्रॉपर वर्किंग के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जितनी भी एक्टिविटीज सेल की होती है वो इसी न्यूक्लियस के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, चाहे वो माइटोकॉन्ड्रिया हो, चाहे वो गोल्गी बॉडीज हो, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो, चाहे वो वैक्यूल हो, सारे जो फंक्शंस होते हैं सेल में, जब वो ऑक्सीजन को लेता है, जब अपने वेस्ट प्रोडक्ट को निकालता है, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं सेल्स की, सारे एक्टिविटीज़ के सेल्स की जो है वो कंट्रोलिंग जो है वो कंट्रोल, अ, न्यूक्लियस के द्वारा किया जाता है। जैसे अगर कोई पावर प्लांट है तो एक कंट्रोल रूम होता है जहां से पूरे प्ला-, पावर प्लांट को ऑपरेट किया जाता है। तो कंट्रोल रूम क्या करता है, कंट्रोल रूम में सारे चीज़ें का ऑपरेशंस होते हैं, वहाँ पे पूरी एक लेआउट होता है जिसके जरिए एक एक पार्ट और एक एक मशीन के फंक्शन को हम अब-, अब्जॉर्ब कर सकते हैं। अगर वो ख़राब हो गया तो उसको चालू या बंद किया जा सकता है। उसी तरीके से न्यूक्लियस जो है पूरे सेल के फंक्शंस को कंट्रोल करता है।
अगला क्वेश्चन है, which of the following are the two important constituents of viruses? निम्नलिखित में से कौन सा वायरस के दो महत्वपूर्ण घटक हैं? इसका आंसर है न्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीन्स। तो जैसा आपकी देख रहे होंगे कि वायरस के जो हेड एंड टेल होते हैं, दो पोर्शंस होते हैं, एक हेड होता है और एक टेल होता है, जिसके जरिए ये किसी भी लिविंग सेल में घुसता है और उसको बर्बाद करने की, उसको नष्ट करने की क्षमता रखता है। जब ये लिविंग सेल में जाता है तभी ये एक्टिव होता है और अपने आप को मल्टीप्लाई कर लेता है। बाकी ऐसे ही जब वो
कहीं भी होता है तो वो सिंगल मौजूद होता है, लेकिन वो जैसे ही लिविंग सेल को पाएगा अपने आप को तुरंत मल्टीप्लाई करना चालू करेगा और किसी भी टिश्यू या किसी भी ऑर्गन को डैमेज करेगा और पूरे शरीर को नष्ट करेगा, खराब कर सकता है, आपको बीमारी हो सकती है। तो इसका जो हेड होता है, जो इसका बाहरी पोर्शन होता है, वो प्रोटीन का बना हुआ होता है। जैसा आप देख रहे होंगे, जो इसका हेड का बाहरी कवर है, यानी कि जो बॉडी है वो प्रोटीन का बना है और इसका जो डीएनए है वो न्यूक्लिक एसिड का बना हुआ है। तो जो वायरस का जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो न्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीन्स हैं, जिसके बाहरी जो पोर्शन होता है हेड का, आउटर जो प्रोटेक्शन प्रोटेक्टिव लेयर होता है वो प्रोटीन से बना हुआ होता है और जो वायरस का डीएनए होता है वो न्यूक्लिक एसिड से बना हुआ होता है। ये किसी भी इंसान, किसी भी लिविंग फॉर्म या किसी भी लाइफ फॉर्म को बर्बाद करने का, इन्फेक्ट करने की क्षमता रखता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following hormone is secreted by the human ovary, जो कि फीमेल में मौजूद होता है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन मानव अंडाशय द्वारा स्रावित होता है? इसका आंसर है एस्ट्रोजन। तो जैसा आप जानते हैं कि एस्ट्रोजन जो हार्मोन है वो ओवरी के द्वारा सेक्रेट किया जाता है। ये जो फीमेल का टोटल बॉडी डेवलपमेंट है, चाहे वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो, चाहे सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन हो, सारा डेवलपमेंट है। Breast size, body design, ovary का जो डिज़ाइन है, उसका जो डेवलपमेंट है, जो मैच्योरेशन साइकिल है, सारी चीज़ों को ये कंट्रोल करता है एस्ट्रोजन। और मेन जो इसमें आप जैसा देख रहे होंगे, एस्ट्रोजेंस एंड प्रोस्टोजेंस, प्रोस्टोजेंस के बारे में भी आपने सुना होगा। तो प्रोस्टोजेंस जो होता है, प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन होता है ये मेनली बेबी बर्थ के टाइम पे रिलीज होता है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जो है बेबीज़ को प्रॉपरली ब्लड और फूड सप्लाई करने में हेल्प करता है। तो इसी वजह से बहुत सी दिक्कतें आती हैं जब वुमेन प्रेग्नेंट होता है, होती है, उस वक्त प्रोजेस्ट्रॉन लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो प्रोजेस्ट्रॉन लेवल जो है इसी चीज़ को मेंटेन करता है, बेबी को एक प्रॉपर, अ, आरामदायक और सही मात्रा में ब्लड को ट्रांसफ़र करता है ताकि उसका डेवलपमेंट हो सके। और एस्ट्रोजन जो हार्मोन है, एस्ट्रोजन हार्मोन क्या करता है, बोन डेंसिटी, स्किन डेवलपमेंट या किसी भी ऑर्गन का डेवलपमेंट कितनी मात्रा में किस तरीके से होना चाहिए, इन चीज़ों को भी उस टाइम पे देखता है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is not an essential micronutrients for the growth of the plant? निम्नलिखित में से कौन सा किसके विकास के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक नहीं है?
इसका आंसर है सोडियम। तो सोडियम जो है वो बहुत ही इसेंशियल माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं है प्लांट्स के लिए, ये प्लांट्स के लिए ज़रूरी तत्व नहीं है। जो प्लांट्स के लिए ज़रूरी तत्व हैं वो है boron, zinc, manganese, iron, copper, molybdenum, chlorine. जितने भी सेवन न्यूट्रिएंट्स हैं ये अगर मिट्टी में नहीं होगा तो कहीं भी प्लांट का डेवलपमेंट नहीं होगा। तो प्लांट को डेवलप करने के लिए, यानी कि क्रॉप को डेवलपमेंट होने के लिए, चाहे आप गेहूं उगाओ, चाहे आप सब्जी लगाओ, कोई भी फल लगाओ, तो सॉइल जो है वो फर्टाइल होना चाहिए। जैसे हम लोग कहते हैं कि ये ज़मीन उपयोगी नहीं है, ये ज़मीन जो है उपजाऊ नहीं है। तो उपजाऊ नहीं होने का मतलब ये है कि उसमें वो न्यूट्रिएंट्स हैं ही नहीं जो प्लांट के डेवलपमेंट के लिए हेल्पफुल है। तो जहाँ पे सॉइल में वो न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं जो प्लांट्स के डेवलपमेंट के लिए हेल्पफुल होता है, उसे हम ज़्यादा फर्टाइल लैंड या उपजाऊ ज़मीन कहते हैं, जहाँ पे कोई भी क्रॉप को हम अच्छे से उगा सकते हैं और खेती कर सकते हैं। तो जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं उसको आप लोग को ध्यान रखना है, boron, zinc, manganese, iron, copper, molybdenum and chlorine. और जो सोडियम है वो इसेंशियल माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं है प्लांट के लिए। अगला क्वेश्चन है, which disease, the disease thalassemia in which a person is unable to make hemoglobin is a thalassemia रोग जिसमें व्यक्ति हेमोग्लोबिन बनाने में असमर्थ होता है। इसका आंसर है जेनेटिक डिसऑर्डर। तो अगर माँ बाप में थैलेसीमिया की बीमारी है तो जरूरी नहीं है कि जो बच्चा पैदा होगा वो भी थैलेसीमिया से ग्रसित होगा। इसका बहुत ही कम चांस होता है, 25% चांस होता है, और इसका 25% चांस होता है कि वो थैलेसीमिया से ग्रसित होगा और 50% चांस होता है कि वो नॉर्मल होगा। तो ये जो परसेंटेज है, संभावनाएं हैं, तो ये जेनेटिक डिसऑर्डर है। अगर माँ बाप को है तो बच्चे को भी होना ये, ये जरूरी नहीं है, लेकिन हो सकता है, क्योंकि ये माँ बाप के जीन्स में है तो बच्चों के जीन में भी आ सकता है, इसीलिए इसे हम जेनेटिक डिसऑर्डर कहते हैं। जैसा आप देख रहे होंगे नॉर्मल जो आरबीसी का शेप है वो राउंड है और जो ये थैलेसीमिया बीमारी होती है उनके रेक्टेंगुलर हो जाता है। तो ये जो शेप है चेंज हो जाता है आरबीसी का और ये हेमोग्लोबिन बनाने में असक्षम होते हैं। अगर बच्चा जब पैदा होता है, जब दो माँ बाप अगर थैलेसीमिया बीमारी से ग्रसित हैं तो उनके संबंध में आने से जो बच्चा होगा तो बच्चे में थैलेसीमिया बीमारी होता है, पर एट ए स्टार्टिंग हमें पता नहीं चलता है, पर जैसे ही तीन से छः महीने का समय बीतता है तो हमें बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। अब उसे ब्लड चढ़ाने की ज़रूरत होगा, आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में मौजूद है, उसे क्लियर करना होगा, ब्लड को उसे ट्रांसप्लांट करना होगा। तो उसका जो इलाज है वो थैलेसीमिया बीमारी जो है ला इलाज है, उसका कोई भी इलाज नहीं है। उसका बस एक ही इलाज है कि वो खून के सहारे ज़िंदा रहेगा। टाइम टू टाइम ब्लड को ट्रांसप्लांट कर, करते रहिए और वो जब तक हो सके तब तक वो ज़िंदा रहेगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following gas is used for the artificial ripening of the fruits? फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग किया जाता है? इसका आंसर है इथाइलिन। तो इथाइलिन जो है इसे हम लोग इथीन भी कह सकते हैं। ये इथीन, अ, सिंपल नॉर्मल इथीन है जो कि अल्कीन ग्रुप का है, जिसका फॉर्मूला है सी टू एच फोर। तो सी टू एच फोर जो है इथाइलिन, इस गैस का इस्तेमाल पकाने के लिए किया जाता है। फलों को जो आप देखते होंगे आर्टिफिशियल पकाया जाता है, मौसम जब नहीं होता है टाइम फलों का, उससे पहले ही मार्केट में अवेलेबल होते हैं, तो इसी गैस के ज़रिए पकाया जाता है। जब नेचुरली कोई भी फल पकता है, चाहे वो आम हो चाहे वो अमरूद हो, कोई भी फल का पकने के बाद उसका जो टेस्ट है वो मीठा हो जाता है और कलर जो है वो बदल जाता है, पकने के बाद पीला हो जाता है, और सेब जो है ग्रीन से लाल हो जाता है, और केला जो है हरा से पीला हो जाता है, अमरूद भी अपना पीला कलर जो है ले लेता है पकने के बाद। तो इसी तरीके से जब राइपनिंग की जाती है आर्टिफिशियल, तो इथाइलिन गैस के जरिए इसको राइपनिंग प्रोसेस में डाल के राइप कर दिया जाता है और उसको मार्केट में बेच दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, insulin hormone which is responsible for causing a diabetes mellitus is secreted through which gland? Diabetes mellitus पैदा करने के लिए जिम्मेदार इंसुलिन हार्मोन किस ग्रंथि के माध्यम से स्रावित होता है? इसका आंसर है पेनक्रियाज। तो पिछले क्वेश्चन, प-, पहले क्वेश्चन से मैंने आपको बताया कि पेनक्रियाज के द्वारा जो है वो इंसुलिन सेक्रेट होता है और जो ये एंजाइम को भी सेक्रेट करता है, पेनक्रियाटिक एंजाइम। तो पेनक्रियाज जो है दोनों चीज़ों को सेक्रेट करता है, एंजाइम्स को भी और हार्मोन को भी। तो हार्मोन जो सेक्रेट होता है इंसुलिन, ये ब्लड को, सेल को ये परमिशन देता है ताकि सेल जो है ग्लूकोज, एक्स्ट्रा ग्लूकोज जो ब्लड में है उसको एब्जॉर्ब कर ले, अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले। तो इसी तरीके से जो इंसुलिन है वो ब्लड में शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है और शुगर लेवल को बढ़ने नहीं देता है।
अगला क्वेश्चन है, which of the following part of the human brain is regulating center for swallowing and vomiting? मानव मस्तिष्क का निम्नलिखित में से कौन सा भाग निगलने और उल्टी करने का नियम, नियमन केंद्र, केंद्र है? इसका आंसर है मेडुला ऑब्लोंगेटा। तो मेडुला ऑब्लोंगेटा जो है वो हिंड ब्रेन का पार्ट है, जो कि बैक में होता है, पीछे, पीछे का जो आपका पोर्शन है उसके डाउन में होता है हिंड ब्रेन। आप देखे होंगे कि चिड़िया शेप का एक ब्रेन में फिगर बना होता है, तो वो चिड़िया शेप का होता है फिगर। तो जो उसका टेल होता है उसे हम लोग मेडुला ऑब्लोंगेटा कहते हैं। जो हमारे ऑटोमेटिक फंक्शंस होते हैं बॉडी में उसको ये कंट्रोल करता है, जैसे कि ब्लड का फ्लो होना, हार्ट दिल का धड़कना, और जो वोमिटिंग होती है, निगलना, हर एक चीज़ों का डाइजेशन जो है, जो भी ऑटोमेटिक फंक्शन है जिसमें हमारा कंट्रोल नहीं है वो बॉडी ऑटोमेटिक करती है, उन सारे का जो सारा का कंट्रोल है वो मेडुला ऑब्लोंगेटा के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following plant hormone turns the dwarf plant into a long plant and help in flowering? निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन बौने पौधे को लंबे पौधों में बदल देता है और फूलने में मदद करता है? इसका आंसर है गिबरेलिन्स। तो गिबरेलिन्स हार्मोन जो है बच्चों, ये प्लांट को डेवलपमेंट में हेल्प करता है कि कितना उसका स्टेम लंबा होना चाहिए, कितनी बड़ी पत्तियाँ होनी चाहिए, कितने लंबी डालियाँ होनी चाहिए, कितना इसे बड़ा होना है, सारी चीज़ों का जो कंट्रोल है ये गिबरेलिन नाम का जो हार्मोन है, प्लांट हार्मोन, ये सारे चीज़ों को कंट्रोल करता है। तो किसी भी प्लांट को बढ़ने से लेके फूलने तक सारा कंट्रोलिंग जो है वो इसी हार्मोन के द्वारा किया जाता है। ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है, बट ये होता है। अगला क्वेश्चन है, the process of initial invasion followed by the progression from a one biotic community to a next termed as. प्रारंभिक आक्रमण की प्रक्रिया के बाद एक जैविक समुदाय में दूसरे तक की प्रगति को क्या कहा जाता है? इसका आंसर है प्राइमरी सक्सेशन। तो प्राइमरी सक्सेशन जो है एक लंबा प्रोसेस है, लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। जैसा आप यहाँ पे देख रहे होंगे पिक्चर में कि पहले जो है बंजर जमीन था, बंजर जमीन के बाद वहाँ पे छोटे-छोटे पौधे निकल आए, यानी कि घास जिसको ग्रासेस आ गए, ग्रासेस के बाद जो है वो प्लांट में डेवलप हो गए, प्लांट के बाद सॉफ्ट वुड ट्री में डेवलप हो गए, उसके बाद वहाँ पे हार्ड वुड ट्री डेवलप हो गया, उसके बाद वहाँ पे एनिमल्स आ गए, तरह तरह के इंसेक्ट्स आ गए,
और पंछियाँ आ गए। तो ये एक इकोसिस्टम को डेवलप करने का जो प्रोसेस है ये एक प्राइमरी सक्सेशन कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत ही टाइम टेकिंग प्रोसेस है, इसमें बहुत ही टाइम लगता है। तो किसी भी अबायोटिक कम्युनिटी को बायोटिक कम्युनिटी में चेंज होने में बहुत ही टाइम लगता है। तो बंजर ज़मीन से एक इकोसिस्टम को डेवलप कर लेना ये एक बहुत ही टाइम टेकिंग प्रोसेस है, जिसे हम लोग प्राइमरी सक्सेशन कहते हैं। Thank you for watching my video. इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। मिलते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट सीरीज में, तब तक के लिए जय हिंद।